नमस्कार, welcome in my youtube channel. आज के इस वीडियो में हम देखेंगे anko ka jadoo, जो कक्षा 3 की गणित की किताब है, उसका चैप्टर संख्या 4 सीको का कमाल। तो इस पाठ में जो भी प्रश्नावली आपके लिए दी गई है, किताब संख्या पेज पे देखेंगे तो 34 और 35 पर आपके लिए मिलेगी। तो इस वीडियो में इस प्रश्नावली में जितने भी सवाल दिए गए हैं वो हम हल बताएंगे। तो वीडियो को पूरा देखेंगे तभी आप सही से समझ पाएंगे। पहली बात, गुणा होती क्या है? किसी भी संख्या को या अंक को या वस्तुओं को बार-बार जोड़ना ही गुणा कहलाता है। तो इसमें जो पहला सवाल दिया है, अभ्यास पूरा करो। यहाँ 3 की गुणा हमें 7 से करनी है, अर्थात 3 का जो पहाड़ा है वो 7 तक पढ़ने हैं, या फिर हम 7 के लिए 3 बार जोड़ देंगे तब भी आंसर वही आएगा, या इसका हम 3 का पहाड़ा हम जो है पढ़ देंगे 7 तक। तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन तीन नौ, तीन चौक बारह, तीन पंजे पंद्रह, तीन छः अठारह, तीन सत्ते इक्कीस, तो इक्कीस आ जाएगा। अर्थात 3 का टेबल हमें कहाँ तक पढ़ना है? 7 तक पढ़ना है, यही गुणा कहलाती है। तो आपका जो आंसर 21 आ जाएगा। इसी प्रकार 2 का टेबल पढ़ेंगे 8 तक, या फिर 8 का टेबल 2 तक पढ़ देंगे, आठ दूनी सोलह हो जाएगा, या दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तीन छः, दो चौक आठ, दो पंजे दस, दो छंग बारह, दो सत्ते चौदह, दो अट्ठे सोलह। या फिर हम 8 के लिए 2 बार जोड़ देंगे, आठ प्लस आठ तो बराबर सोलह। तो बार बार जोड़ना ही गुणा कहलाती है। इस तरह से सभी सवाल हम हल कर लेंगे। जैसे कि नेक्स्ट सवाल आपको दिया गया है, 5 और 9 की गुणा जब करेंगे तो पाँच नौ पैंतालीस हो जाएगा, 3 और 10 की गुणा करेंगे तीन नौ तीस हो जाएगा, 10 और 6 की गुणा करेंगे दस, दस छः साठ हो जाएगा। यदि किसी भी संख्या में हम शून्य से गुणा करते हैं तो वहाँ आंसर हमेशा शून्य ही आता है, इस बात को नोट कर लेंगे। किसी भी संख्या में शून्य से गुणा करने पर शून्य ही आंसर आता है। इसी प्रकार 4 की गुणा हम 8 में करेंगे, चार अट्ठे बत्तीस हो जाएगा, और 9 की गुणा हम 7 में करेंगे, नौ सत्ते तिरसठ हो जाएगा, या फिर सात में तिरसठ हो जाएगा। 8 की गुणा हम 3 से करेंगे, आठ तीन चौबीस हो जाएगा। इस तरह से ये सवाल हम पहला हल करेंगे। इसके बाद हम देखेंगे इसका नेक्स्ट सवाल। कह रहा है कि पैटर्न देखकर पूरा करना है हमें। जैसे कि कुछ संख्याएं हमें दी हैं, 3 के बाद 6 दिया है, 6 के बाद 9 दिया है। अब यहाँ क्या है, तीन दूनी छः होता है, तीन तीन नौ होता है। तब हम समझ गए कि ये 3 का टेबल है, 3 का पहाड़ा है, तो हम पहाड़ा के लिए आगे ही बढ़ा देंगे। तो 3 का हमें टेबल आना चाहिए इसके लिए। तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन तीन नौ, तीन चौक बारह, तीन पंजे पंद्रह, तीन छक अठारह, तीन सत्ते इक्कीस, तीन अट्ठे चौबीस, तीन नौ सत्ताईस, तीन नौ तीस। ठीक है, ये हम पहाड़ा आगे बढ़ा देंगे। ठीक है, ये आपका तीन अट्ठे चौबीस तक हमने कर दिया। इसी प्रकार सेकंड वाले देखेंगे तो 7 का पहाड़ा देखेंगे, यहाँ पे 7 का पहाड़ा दिया गया है हमें। सात एकम सात, सात दूनी चौदह, सात तीन इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सात पंजे पैंतीस, सात छः बयालीस, सात सत्ते उनचास। इसी प्रकार हम दस का यहाँ देखेंगे तो दस का टेबल दिया गया है, दस से कम दस, दस दूनी बीस, दस तीन तीस, दस चौक चालीस, दस पंजे पचास, दस संग सात, दस सत्तर सत्तर। इसी प्रकार तीस का टेबल दिया गया है, ठीक है। तीस में तीस जोड़ते चले जाएंगे, जैसे तीस में तीस जोड़ा तो साठ आ जाएगा, साठ में तीस जोड़ा तो नब्बे आ जाएगा, नब्बे में तीस जोड़ेंगे तो एक सौ बीस आएगा, एक सौ बीस में यहाँ तीस जोड़ेंगे तो एक सौ पचास, और एक सौ पचास में तीस जोड़ेंगे तो एक सौ अस्सी, और एक सौ अस्सी में तीस जोड़ेंगे तो दो सौ दस आंसर आ जाएगा। इस तरह से ये सवाल हम हल कर लेंगे। काफ़ी इजी सवाल है। बार बार कमेंट्स आ रहे थे कि कक्षा तीन का आ, कोई भी चैप्टर आप दिखाएं, इसलिए ये वीडियो बनाना पड़ा। तो देखते हैं इसका तीसरा सवाल, एक कोट में कितने बटन हैं? पांच बटन हैं। तीन कोट में कुल कितने बटन होंगे? ठीक है, ये आपके कोट दिए गए हैं, एक दो तीन, ठीक है। एक कोट में कितने बटन हैं? ये पांच बटन है, एक यहाँ पे, एक यहाँ, दो तीन चार और पाँच, ठीक है, ये पांच बटन है। इसमें भी पाँच है, एक दो तीन चार पाँच, इसमें भी पाँच है, एक दो तीन चार पाँच। यदि हम सबको काउंट करते हैं यहाँ पे, पाँच ये, पाँच ये और पाँच ये, तो कितने हो जाएंगे? या फिर पाँच के लिए हम तीन तीन बार जोड़ देंगे, तीन बार जोड़ देंगे, मान लो पाँच और पाँच और पाँच, तो ये जोड़ेंगे तो आपके कितने हो जाएंगे? पाँच तिया पंद्रह, यानी पाँच पाँच दस और पाँच पंद्रह, अर्थात या फिर हम टेबल पढ़ देंगे, तीन का पहाड़ा कहाँ तक, पाँच में पढ़ देंगे, तब भी पंद्रह बटन हो जाएंगे। या फिर सबको हम काउंट कर लेंगे, गिन लेंगे यहाँ पे, तब भी ये पंद्रह आंसर इसका आ जाएगा। इसी प्रकार देखेंगे सवाल नंबर इसका चौथा, चौथे में कह रहा है कि हल करना है। यहाँ पे देखेंगे गुणा कर दी गई, दी गई है। अब एक बार गुणा के लिए हम समझ लेते हैं। जैसे पहला सवाल इसमें दिया गया है बाईस गुणा तीन, हमें क्या करना पड़ता है इसमें, हमेशा तीन की गुणा कहाँ करेंगे, इस वाली संख्या के इकाई के अंक में, अर्थात यहाँ पर इकाई, इकाई दो है और दहाई भी दो है, तो हमें क्या करना है, तीन और दो का टेबल पढ़ लेने हैं, ठीक है। इनका तीन और दो का टेबल पढ़ लेंगे, तीन का टेबल दो तक पढ़ेंगे, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः आ जाएगा, कोई हासिल नहीं है। फिर हम क्या करेंगे, तीन का टेबल इस दो में पढ़ेंगे तो तीन दूनी छः, इसका कुल मिलाकर जो आंसर है वो आपका डबल सिक्स यानी छियासठ आ जाएगा, सिक्सटी सिक्स। इसी प्रकार सवाल नंबर सेकंड देख लेंगे, तीस और आपका ये ये पंद्रह, यहाँ पर हम पंद्रह का टेबल पढ़ देंगे, पंद्रह शून्य की गुणा करेंगे, हमने बताया किसी भी संख्या को शून्य से गुणा करते हैं शून्य ही आता है, और पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह तिया पैंतालीस, तो यहाँ पर आपका देख रहा है ये चार सौ पचास आंसर इसका आ जाएगा। इसी प्रकार हम अड़तालीस और सात ही गुणा करेंगे, ये वाला सवाल है, अड़तालीस सात ही गुणा करेंगे तो सात अट्ठे छप्पन का छः हो जाएगा, हासिल कितना लगेगा आपको पाँच, यहाँ पर जाएगा पाँच, सात चौक अट्ठाईस और पाँच कितना होता है तैंतीस, अर्थात तीन सौ छत्तीस इसका आंसर ये आ जाएगा। इस तरह से ये सवाल हम हल कर लेंगे। इसी प्रकार हम देखेंगे इसका नेक्स्ट सवाल तिरसठ सिक्सटी थ्री और गुणा नौ।
नौ का टेबल तीन में पढ़ेंगे, नौ तीन सत्ताईस सात हो जाते हैं, दो हासिल लगेगा आपका यहाँ पे। और नौ का पाड़ा छः तक पढ़ेंगे, नौ छः चौवन और दो इसमें जोड़ देंगे, चौवन में कितने में, चौवन में इसमें दो जोड़ देंगे इसमें, तो ये आपके कितने हो जाएंगे, छः और पाँच यानी छप्पन, तो छप्पन यहाँ पर लिख देंगे। कुल मिला के आंसर आपका पाँच सौ सड़सठ आ जाएगा। इसी प्रकार सेवेंटी फोर और एट का हम गुणा करेंगे तो आठ चौक बत्तीस के दो हो जाते हैं, हासिल लगेंगे आपके तीन, आठ सत्ते छप्पन और तीन हो जाएगा उनसठ, फिफ्टी नाइन, यानी पाँच सौ बानवे इसका जो है आंसर आ जाएगा ये वाला। अब आपका रह जाता है एक सवाल एट्टी एट, तो चार का टेबल हम आठ में पढ़ेंगे, चार अट्ठे बत्तीस के दो हो जाएगा यहाँ पे, हासिल कितना लगेगा आपका तीन, और चार अट्ठे बत्तीस और तीन कितना हो जाएगा पैंतीस, अर्थात तीन सौ बावन इसका आंसर आ जाएगा। इसके देखें सवाल नंबर इसका पाँचवा, ये कह रहे हैं कि एक बच्चे के पास पांच पुस्तकें हैं, हर पुस्तक में अट्ठासी पन्ने हैं, पांचों पुस्तकों में कुल कितने पन्ने हैं। सिंपल सवाल है, कितनी पुस्तकें हैं, पांच पुस्तकें हैं ये वाली, और एक पुस्तक में कितने पन्ने हैं अट्ठासी, तो पाँच में कितने होंगे। सीधी बात है कि हम अट्ठासी के लिए पाँच से गुणा कर देंगे, या फिर अट्ठासी अट्ठासी लिख के हम पांच बार इसको जोड़ भी सकते हैं, तब भी आपका आंसर सही आ जाएगा, या फिर इसे हम सीधी multiply कर लेंगे। ठीक है, तो हमें गुणा कर लेंगे, पाँच और आठ ही गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच अट्ठे चालीस, हासिल लगेंगे चार है यहाँ पे, पाँच अट्ठे चालीस से चार चवालीस, चार सौ चवालीस, ठीक है, चार सौ चवालीस पन्ने पांच पुस्तकों में कुल होंगे। इसके बाद इसका नेक्स्ट सवाल देखेंगे छठा, एक विद्यालय में कुल एक सौ बत्तीस बच्चे हैं, सोमवार को हर बच्चे को दो केले दिए जाते हैं, कुल कितने केले बांटे जाते हैं। अब एक बच्चे को दो केले मिल रहे हैं, ठीक है, एक बच्चे को दो केले मिल रहे हैं और बच्चे कितने हैं एक सौ बत्तीस, तो केले कितने आना चाहिए, डबल, सॉरी एक सौ बत्तीस है ये, एक सौ बत्तीस के डबल आना चाहिए, यानी एक सौ बत्तीस की हम दो से हम multiply कर देंगे तो भी आंसर आ जाएगा, जैसे दो दूनी चार और दो तीन छः और दो एकम दो, दो सौ चौंसठ, दो सौ चौंसठ केले आना चाहिए। इसके देखेंगे सवाल नंबर इसका सातवां, यहाँ हमें multiply करनी है। पहला सवाल देखते हैं, बयालीस और तेईस, ये गुणा क्या करेंगे, पहले इकाई की गुणा इकाई में करते हैं। यहाँ पर तीन इकाई है, यहाँ पर दो इकाई है, तीन और दो की गुणा कर देंगे, तीन दूनी छः। अब इस तीन से गुणा चार में कर देंगे, तीन चौक बारह, आगे कोई अंक नहीं है तो हम बारह के बारह अंकित कर देंगे यहाँ। इसी प्रकार दो, अब दो की इस वाले दो गुणा हम पहले इस वाले दो में करेंगे, दो दूनी चार आ जाएगा और यहाँ लिखेंगे एक अंक छोड़ेंगे और दो की गुणा चार में दो चौक आठ, तो ये हम लिख के जोड़ देंगे, ये आपका छः छः और नौ, नौ सौ छियासठ आपका ये आंसर आ जाएगा। यहाँ पे नौ सौ छियासठ आएगा। इसके बाद देखेंगे चौवन और बारह, यहाँ बारह का पहाड़ा पढ़ेंगे हम, बारह चौक अड़तालीस के आठ हासिल लगेंगे चार, बारह कम बारह, बारह दून चौबीस, बारह तीन छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस, बारह पंजे साठ, चार चौंसठ, ये छः सौ अड़तालीस आपका आंसर इसमें आ जाएगा। इसी प्रकार एक सौ बत्तीस की गुणा हम बारह से करेंगे तो बारह का पहाड़ा सीधा पढ़ेंगे, बारह दूनी चौबीस के चार और बारह तीन छत्तीस और दो अड़तीस के आठ, बारह कम बारह और तीन, एक हज़ार पाँच सौ चौरासी आंसर इसका आ जाएगा। इस तरह से हम ये multiply कर लेंगे। एक सवाल और देखते हैं यहाँ पे, जैसे ये सवाल है दो सौ छियालीस गुणा अठारह, पहले आठ का पहाड़ा हम तीनों संख्याओं में पढ़ेंगे अंकों में, दो चार छः में, तो आठ छंग अड़तालीस के आठ हासिल लगेंगे आपके चार, यहाँ पे आठ चौक बत्तीस चार छत्तीस के छः हासिल आपके तीन, आठ दून सोलह और तीन उन्नीस। अब एक का टेबल पढ़ेंगे तो ये जगह छोड़ देंगे, यहाँ पे इसके नीचे नहीं लिखेंगे, एक छंगा छः यहाँ से लिखेंगे, एक चौका चार और एक दूनी दो, इसको हम जोड़ लेंगे, आठ छः छः बारह के दो हासिल एक, दस चार चौदह हासिल एक तीन चार, अर्थात चार हज़ार चार सौ अट्ठाईस इसका आंसर आ जाएगा। इसका सवाल इसका नेक्स्ट देखेंगे, सवाल नंबर आठ है, पाँच साइकिल में कितने टायर होते हैं, पूछ रहे हैं कितने होते होंगे। एक साइकिल में कितने होते हैं, एक साइकिल में सभी जानते हैं दो टायर होते हैं, ठीक है, दो टायर होते हैं, एक ये एक ये। अब पांच साइकिल हमारे पास है तो एक में दो हो गए, पांच में कितने हो जाएंगे, डबल हो जाएंगे, ठीक है। मान लो एक दो, एक साइकिल ये, एक दो, एक साइकिल ये, एक दो, एक साइकिल ये है, एक दो, एक साइकिल ये है, एक दो, एक साइकिल ये है। ये हम देख रहे हैं यहाँ पर एक एक साइकिल है, कितनी जगह है, यानी एक दो तीन चार पाँच जगह है। एक साइकिल में दो पहिए हैं, दो टायर हैं, हम गिन लेंगे, सभी के लिए काउंट कर लेंगे, तब भी हमारा आंसर जाएगा दो और दो कितना हो जाएगा चार, फिर दो जोड़ेंगे छः, फिर दो जोड़ेंगे आठ, फिर दो जोड़ेंगे फिर आपका दस। तो कह सकते हैं पांच साइकिलों में जो है दस टायर होंगे, या फिर हम पाँच की गुणा दो से कर देंगे, पाँच गुणा दो, दो पंजे दस, ये ऐसे भी आंसर आ जाएगा। इसका सवाल नंबर इसका देखेंगे नेक्स्ट नाइन, आखिरी सवाल है, चौदह कार में कितने पहिए होते हैं।
चौदह कारों में कितने पहिए होते हैं? एक कार में कितने पहिए होते हैं? चार हम जानते हैं। अब चौदह कार में कितने होंगे? तो चौदह और चार की हम क्या करेंगे? multiply यानी अर्थात गुणा कर देंगे। यहाँ लिख देंगे चौदह गुणा चार, या फिर चौदह का पहाड़ा याद है, चौदह चौका चौका छप्पन हो जाएगा, या चार चौक सोलह छः हासिल लगेगा एक, चार एकम चार एक पाँच, ये आपका छप्पन पहिए होंगे। तो ये थी प्रश्नावली।